दीपावली में कौन सा दीपक जलाएं, साथ ही किस देवी देवता के लिए कौन सा दीपक जलाएं, जानिए दीपक के प्रकार और लाभ इस वीडियो के माध्यम से विस्तृत रूप से। अभी तक आपने यह चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर श्रीपति त्रिपाठी। हिंदू धर्म में देवी देवताओं की पूजा में दीपक या दिया का विशेष महत्व होता है। उस दीप में कौन सा तेल डाला जाए और कौन से बत्ती का प्रयोग करें, इस बात का भी विशेष ध्यान रखा जाता है। पूजा में हम अखंड दीप जलाते हैं तो सुबह शाम की दैनिक पूजा में भी दीप जलते हैं। आरती के लिए भी दीपक का प्रयोग होता है। ये दीपक आटे के हो सकते हैं, मिट्टी के हो सकते हैं, पीतल के हो सकते हैं, अष्टधातु के हो सकते हैं या स्टील के भी आजकल उपलब्ध हैं या जो बनाए भी जाते हैं यह भी प्रयोग में किया जाता है, लेकिन स्टील का बिल्कुल प्रयोग वर्जित है। कुछ देवी देवताओं के लिए विशेष प्रकार के दीपक जलाने होते हैं। दीपक में लगाई जाने वाली बत्तियों से देवताओं का संबंध होता है। आइए जानते हैं कि किस देवी देवता के लिए कौन सा दीपक जलाएं और दीपक के कितने प्रकार होते हैं। दीपक के प्रकार के बारे में हम बात कर ले। सबसे पहले जो है एक मुखी दीपक है। इस दीपक का प्रयोग अपने इष्ट देव की पूजा के लिए करते हैं। इसमें एक बत्ती का प्रयोग करते हैं। इसमें गाय का घी या तिल के तेल का उपयोग करते हैं। आरती के लिए भी इस दीपक का उपयोग होता है। दो मुखी दीपक वाले जो दीपक होते हैं, इस दीपक की पूजा मां दुर्गा को प्रसन्न करने के लिए करते हैं। तीन मुखी दीपक जो होता है वह विघ्नहर्ता श्री गणेश जी की पूजा में प्रयोग किए जाते हैं। तीन बत्ती वाले दीपक का प्रयोग जो है गणेश जी की पूजा में करना चाहिए, इससे गणेश जी प्रसन्न होते हैं। चार मुखी वाले दीपक का उपयोग जो है वह काल भैरव के लिए किया जाता है, यम के लिए किया जाता है। जैसे दीपावली के दिन जो है उसके पहले जो है दरवाजे पे यम दीपक जो निकाला जाता है तो यम दीपक वह चार बत्तियों वाला होना चाहिए। अगर वह जलाते हैं तो निश्चित रूप से वर्ष पर्यंत जो है आपको कोई परेशानी नहीं होगी और आप स्वस्थ रहेंगे।
या यूं कहें कि काल भैरव की पूजा में भी चार बत्ती वाला दीपक जलाया जाता है। इसमें सरसों का तेल डालते हैं। पांच मुखी का दीपक शिवपुत्र भगवान कार्तिकेय की पूजा के लिए पांच बत्ती वाले दीपक का उपयोग किया जाता है। इससे कोर्ट केस आदि में विजय मिलती है और जय जय होता है। सात मुखी का दीपक धन, संपदा और वैभव की देवी माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के सात बत्तियों वाले दीपक का उपयोग करते हैं। माता लक्ष्मी की पूजा में सात मुखी दीपक जलाना चाहिए। आठ मुखी या बारह मुखी दीपक देवों के देव महादेव को प्रसन्न करने के लिए आठ बत्ती या बारह बत्ती वाले दीपक का उपयोग किया जाता है। सोलह मुखी दीपक कैसे प्रयोग करें, कहाँ किया जाता है? जगत के पालनहार भगवान विष्णु की पूजा में सोलह मुखी यानी सोलह बत्तियों वाला दीपक जो है वह जलाया जाता है। धर्मशास्त्रों में बताया गया है कि दीपक को जलाने के लिए गाय के घी या फिर तिल के तेल का उपयोग करने की बात कही गई है। हालांकि देवों के प्रिय वस्तुओं या ग्रहों से संबंधित तेलों का उपयोग भी दीपक जलाने में होता है। घी का दीपक जलाने से सुख समृद्धि के लिए दीप घी का दीपक जो है बहुत ही पवित्र और शुद्ध होता है, इसलिए घी का दीपक जलाया जाता है। इस दीपक को आप प्रत्येक दिन जला सकते हैं। हर देवी देवता की पूजा में घी का दीपक जला सकते हैं। इससे सुख शांति और समृद्धि चिरकालीन तक बनी रहती है। तिल का तेल का दीपक शनिदेव की पूजा में इस दीपक को जलाते हैं। हालांकि आप तिल के तेल का उपयोग अन्य देवी देवताओं की पूजा में भी कर सकते हैं। सरसों के तेल का दीपक बहुत महत्वपूर्ण है। सूर्यदेव की अगर आप पूजा करते हैं और काल भैरव की पूजा में इस दीपक का उपयोग करते हैं। चमेली के तेल का दीपक संकट मोचन हनुमान जी को प्रसन्न करने के लिए चमेली के तेल वाला दीपक जलाया जाता है, जिससे यश, सम्मान और प्रतिष्ठा बढ़े और हनुमान जी की कृपा सभी के ऊपर बनी रहे। अभी तक आपने यह चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें और फॉलो करें डॉक्टर श्रीपति त्रिपाठी के पेज को। नमस्कार, जय श्री कृष्ण।